हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आप लोगों का स्वागत है ReviewsidheDilse चैनल में। यहाँ पे मैं देती हूँ सारे Review Sidhe Dil Se। जेन्युइन रिव्यूज़ होते हैं, बिना किसी एग्जैगरेशन के होते हैं, जो मैं एक्सपीरियंस करती हूँ उन्हीं का। ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है लड़कियों के लिए। अब चलिए हम इन्फॉर्मेशन पे जंप करते हैं। देखिए, आज 35.5 crore according to the data 35 to 36 crore के बीच में जो औरतें हैं इंडिया में, ये मेंस्ट्रुएटिंग साइकिल से गुजर रही हैं। मतलब अराउंड 36 करोड़ औरतें हैं जिन्हें अभी पीरियड्स आते हैं। हमारे मम्मी लोगों के टाइम पे ऐसा हुआ कि उनके टाइम पे तो ये pads वगैरह थे नहीं, तो वो कपड़ा ही यूज़ करते थे। नानी, दादी, मम्मी लोग जो बड़े एज के लोग हैं वो कपड़ा यूज़ करते थे और उस टाइम बहुत इन्फेक्शन से बहुत सारे लोगों की डेथ हुई है। मैंने इसके बारे में करीब 3-4 महीने से मैं पढ़ रही हूँ, बहुत जगह पढ़ती हूँ, देखती हूँ डेटा क्या है। काफ़ी काफ़ी सारी डेथ हुई है। आप इस टॉपिक को छोटा सा मत समझिए कि पीरियड्स हैं, हर महीने तो आ रहे हैं, ठीक है। ये एक नॉर्मल टॉपिक नहीं है। इस चीज़ से बहुत लोगों की डेथ होती है। अब डेथ कैसे होती है मैं बताती हूँ। मोस्टली 99% लोगों की डेथ you, UTI से हुई है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, इससे हुई है बहुत सारे लोगों की डेथ। गांव में क्या होता है, अब औरतें काम काज पे अपना ध्यान रखता है और ये अपने खुद की हाइजीन पे, खुद की हेल्थ पे औरतें ध्यान नहीं रखती, पूरा टाइम बच्चों पतियों में लगा देती हैं, उनकी सेवा में लगा देती हैं, बच्चों की सेवा में लगा देती हैं। उनकी खुद की हेल्थ पे क्या इफेक्ट हो रहा है, क्या सही है क्या गलत है, इसको निग्लेक्ट कर देती हैं। उन्होंने दिन भर कपड़ा यूज़ किया, दिन भर वही कपड़ा है, वही स्टेन वाला कपड़ा है, कभी-कभी कपड़ा अगर सॉफ्ट नहीं है, वो उसका कपड़ा सही नहीं है, नायलॉन टाइप का कपड़ा अगर यूज़ किया है, सही कपड़ा यूज़ नहीं किया तो उससे इन्फेक्शन स्टार्ट हो गया। दिन भर जो ब्लीडिंग हो रही है, जो ब्लीडिंग होती है वो बहुत ख़राब खून है, वो ख़राब खून होता है, बैक्टीरियाज निकल रहे हैं उससे, ख़राब खून निकल रहा है और दिन भर आप वही ख़राब खून को कपड़े में लेके कैरी कर रही हैं और वो उसका कॉन्टैक्ट है हमारे वजाइना से, हमारे इंटरनल ऑर्गन, इंटीमेट एरिया से, इंटरनली ऑर्गन से। वजाइना जो ओपन होता है वहां से एक अंदर यूरिनरी ब्लैडर में एक ट्रैक है, एक रास्ता है, आपको ये पता है, जहां से हम यूरिन करते हैं, जहां से यूरिन होती है। अब वो कपड़ा आप लोगों ने इतना इतना कॉम्पैक्ट, इतना कॉन्टैक्ट में रखा है वजाइना के साथ, दिन भर रखा है, उसका इन्फेक्शन तो होना ही है। दिन दिन भर सुबह से शाम तक एक ही कपड़ा है, वही वही कपड़ा आप रीयूज कर रहे हो, उसका इन्फेक्शन होना ही है। उसे बोलते हैं यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन।
जो वजाइना से होके रास्ता निकलता है वो यूरिनरी ब्लैडर में होता है, जहाँ पे हमारी यूरिन जमा होती है after filtration of from kidney. Kidney filter, पानी को फिल्टर करता है, यूरिन बना के यूरिनरी ब्लैडर में रखता है, वो यूरिन पास होता है वजाइना से। तो आपका जो वो एरिया है वो ओपन है, मतलब आप इन्फेक्शन प्रोन है, इन्फेक्शन बहुत जल्दी आपको वहाँ हो सकता है। तो आप लोगों, सभी लोगों को पैडमैन, पैडमैन मूवी देखना चाहिए, बहुत ही अच्छी मूवी है, बहुत सही टॉपिक पे मूवी बनाई है, शर्माने वाली कोई बात ही नहीं है इसमें। ये एक बायोलॉजिकल साइकिल है जो भगवान ने बनाया है, तो शर्म वाली कोई बात नहीं है। लड़के भी अगर देख रहे हैं तो कोई शर्म वाली बात नहीं है। सेकेंड चीज़, ये वीडियो कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। ये वीडियो मैं जो है, मैं sanitarypads बहुत सारे यूज़ किए हैं, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, जैसा मैं खुद का जेन्युइन एक्सपीरियंस आप लोगों को से शेयर करती हूँ वो शेयर कर रही हूँ। ये जो सामने आपके सामने दिख रहा है पैड, ये नाइन का है, नेचुरली सॉफ्ट। इसके बारे में बताएंगे। देखिए मैंने स्टे फ्री भी लिया, स्टे फ्री बहुत बड़ा वाला है ये, 115 का 20 pads वाला स्टे फ्री। मैं यूजुअली स्टे फ्री लेती हूँ, पहली बार मैंने ये लिया तो इसका रिव्यू देना बहुत ज़रूरी है। बढ़ाने के पहले मैं कुछ और इम्पोर्टेंट चीज़ें बता देती हूँ। सारी लड़कियाँ, सारी औरतें ये ध्यान से सुन लें। अगर आप पैड को फ्लश कर रहे हैं, कमोड में फ्लश कर रहे हैं, तो प्लीज़ प्लीज़ ऐसा ना करें। स्वच्छ भारत मिशन के अकॉर्डिंग ये बिल्कुल भी गलत है। देखिए, आपको इस यूज्ड पैड को पॉलीथीन में अच्छे से टाइटली रैप करके डस्टबिन में डालना है, सूखे कचरे के डस्टबिन में डालना है और उसे कचरे वाले को देना है। आप लोग बिल्कुल फ्लश नहीं करेंगे। सबसे पहली चीज़, फ्लश करने के बाद आपका खुद का पाइप चोक हो सकता है। सेकंड चीज़, ये जो गटर के पानी में जाता है ये इन्वायरमेंट के लिए सही नहीं है, ठीक है। आपका जो यूज्ड पैड पानी में जा रहा है, this is not at all right. बहुत लोगों के ऐसे, मैं तो रास्ते वास्ते में ऐसे गंदगी दिखती है तो मैंने देखा है, एक दो लोग, एक दो जगह देखा है कि लोगों ने ऐसी ओपनली पैड फेंक दिया है। ये बहुत गलत है और आप लोग ऐसा बिल्कुल ना करें, ना ही गैलरी से नीचे फेंकें, ना ही फ्लश करें, ना ही अपने कमोड में फ्लश करें या ना ही कहीं ऐसी जगह गंदगी फैलाएं। ये बिल्कुल स्वच्छ भारत मिशन के अगेंस्ट है। हमें अपना देश को स्वच्छ रखना है, साफ सुथरा रखना है। तो प्लीज़ आप पॉलीथिन में ये रैप करके बांध के डस्टबिन में डालिए और कचरे वाले को दीजिए। ओके, देखिए अब वन टू वन थोड़ा सा जल्दी जल्दी बात कर लेते हैं। स्टे फ्री जो है, ये जो स्टे फ्री का पैकेट है, स्टे फ्री, स्टे फ्री है जॉनसन एंड जॉनसन की। जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी इसको बनाता है और Johnson and Johnson company United State की है। यूनाइटेड स्टेट में इसका पैसा जाता है। मतलब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स भले ही यहाँ हों, बनता यहाँ हो, पर इसका मुनाफा जॉनसन एंड जॉनसन को जाता है। तो हम बोल सकते हैं कि ये इसका बनने का यूनिट यहाँ पे है, प्रोडक्शन यहाँ होता है, पर कंपनी अमेरिका की है। तो ये आत्मनिर्भर अभियान में नहीं आया।
ठीक है, स्टे फ्री इंडियन नहीं है, तो पहली चीज़ तो मैं स्टे फ्री यूज़ करती हूँ। आई होप जल्द ही इंडिया में ऐसी कोई कंपनी हो जो स्वदेशी हो और pads बनाती हो, स्वदेशी कंपनी हो जो pads बनाए, कम दामों में अच्छी क्वालिटी का pads बनाए, तो ऑब्वियसली स्टे फ्री ये सब कोई यूज़ नहीं करेगा। हमें आत्मनिर्भर बनना है। तो चलिए अभी तक तो जो अवेलेबल है मार्केट में हम उसी की बात कर लेते हैं। स्टे फ्री मैं यूज़ करती हूँ। स्टे फ्री काफ़ी अच्छा, देखिए ट्वेंटी pads का है और मैं हमेशा एक्स्ट्रा लार्ज मतलब एक्स्ट्रा लॉन्ग वाले pads यूज़ करती हूँ। फर्स्ट अब मैंने फ़र्स्ट टाइम मैंने दो तीन ब्रांड्स मंगाए थे चेक करने के लिए कौन सा अच्छा है। एक ये है नाइन का जो नया है, फर्स्ट टाइम उसको मैंने यूज़ किया। एक स्टे फ्री एक्स्ट्रा लॉन्ग जो हमेशा यूज़ करती हूँ और एक स्टे फ्री अल्ट्रा अल्ट्रा थिन। ये तीन चीज़ मंगाई थी, स्टे फ्री के दो और नाइन का एक। देखिए हमें पैड वही यूज़ करना है जो सॉफ्ट कपड़े का है, नायलॉन नहीं है। नायलॉन से घर्षण होती है, रबिंग होती है, तो उससे जलन होती है और इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ते हैं और जो इंटीमेट एरिया है वो रेड हो जाता है। तो आप लोगों को देखना है कि आपका पैड नायलॉन नहीं है, नायलॉन वाला पैड नहीं लेना है। हमारे जो pads हैं वो पॉलीइथिलीन से बनते हैं। पॉलीइथिलीन एक मटेरियल है, उससे बनते हैं हमारे सारे pads. कुछ में नायलॉन का कंटेंट ज़्यादा होता है जो हमें रेफ़र नहीं करना है, नहीं करना है नायलॉन वाले पैड, ये बिल्कुल अच्छा नहीं है। देखिए मैं बताती हूँ मेरा एक्सपीरियंस। दो बार मुझे यूटीआई हुआ, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हुआ करीब चार छः साल पहले। तो मैंने गायनेकोलॉजिस्ट को बताया था, तो गायनेकोलॉजिस्ट ने कहा कि दो तीन इसके कॉजेज़ हैं, दो तीन रीजंस हैं जिससे यूटीआई हो सकता है। पहला रीज़न है आप जो पैड यूज़ कर रहे हो पीरियड्स के टाइम पे वो नायलॉन का है, ये नायलॉन का है या नहीं ये चेक कर लीजिए। अगर नायलॉन का है तो आप ये चेंज कर, आपके इंटीमेट एरिया में घिसता होगा और वहाँ जलन हो रही है। घिस चीज़ आप पानी कम पी रहे हैं, यूरिनरी ब्लैडर में जो पानी है वो एसिडिक हो गया है, इसलिए आपको जलन हो रही है। तो पानी आप पीने के लिए वो बहुत ज़्यादा बोलते हैं, पानी पीने के लिए बोलते हैं। मैं यहाँ पे ये भी चीज़ लगा दूंगी, उन्होंने मुझे क्या सजेस्ट किया था, एक पाउडर टाइप का फॉर्म है, आ, नाम याद नहीं आ रहा है मुझे, मैं उसका यहाँ पे इमेज लगा दूंगी। यू यूटीआई मुझे हुआ था तो एक गिलास पानी में वो छोटा सा पाउडर सैशे डालो और पी लो। इनो टाइप्स का वो बबल होता है, इनो टाइप्स का है, तो वो इसीलिए हुआ कि आपका जो यूरिन है वो बहुत एसिडिक नेचर में हो गया है, एसिडिक हो गया है और इसलिए आपको यूटीआई जलन हो रही है यूरिन में। तो उसका एक मेन कॉज ये भी है कि आपका जो पैड है वो नायलॉन नहीं होना चाहिए और वो अच्छे से आपका जो ब्लड है वो सोख लेना चाहिए, सूख जाना चाहिए, सोख लेना चाहिए। अगर वो गीला ही रहता है तो दैट इज़ नॉट गुड. दिन भर आप गीला पैड लेके चल रहे हैं तो दैट इज़ नॉट गुड. तो आप लोगों को ये देखना है कि आपका पैड जल्दी से आपके ब्लड स्टेन को, ब्लड को सुखा लेता है या नहीं, अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है या नहीं। तो नायलॉन, आप जानते हैं नायलॉन का कपड़ा क्या है, लड़कियाँ बहुत अच्छे से जानती हैं कि नायलॉन क्या होता है। अगर नायलॉन नेचर का आपका पैड है तो वो जल्दी ही सोख नहीं, सोखेगा नहीं और वो हमारे वजाइना के लिए, इंटरनल पार्ट के लिए हानिकारक होगा। ठीक है, मैंने लॉजिक आपको समझा दिया। अब देखते हैं नाइन का, मैंने ये इसलिए आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ क्योंकि ये ज़्यादा लोगों को अभी पता नहीं है। मैंने नाइन का मंगाया था। आप अगर अमेज़ोन वगैरह पे जाएंगे तो ये बहुत किफ़ायती है। इसका प्राइस टैग मैं लगा दूंगी अराउंड एट्टी फाइव में तीन पैकेट, तीन पैकेट एट्टी फाइव में लिए मैंने। और एक जो है ये, ये तो इंडिविजुअल थर्टी फाइव लिखा है, इसमें भी कुछ ऑफर रहते हैं। Six pads two seventy five M M का extra long, see extra long. अब मैं यहाँ पे आपको वीडियो में दिखा दूंगी कि अलग अलग साइज़ क्या होते हैं पैड के। कोई नेचुरल वाला होता है, नेचुरल साइज़ का होता है, नॉर्मल साइज़, नेचुरल सॉफ्ट वाला, एक्स्ट्रा लॉन्ग। विस्पर ने, अगर आप विस्पर यूज़ करते हैं तो विस्पर के भी साइज़ में यहाँ बता देती हूँ। नेचुरल साइज़ होता है, नॉर्मल वाला साइज़, एक्सेल होता है, एक्सेल प्लस होता है, डबल एक्सेल होता है और ट्रिपल एक्सेल भी होता है। मैं यहाँ शो कर दूंगी, लिटरली उन लोगों की अलग अलग साइज़ हैं और एम एम में होता है। इसका जो मेजरमेंट है वो एम एम में होता है, मिलीमीटर। आप स्केल जो लेते हैं, आप स्केल देखते हैं ना, स्केल में जो मेजरमेंट होती है सेंटीमीटर मिलीमीटर में होती है, स्केल के हिसाब से उसको मेजर करेंगे। तो जो एक्स्ट्रा लॉन्ग का होता है इसका 275 का है और विस्पर का अराउंड 285 का है। यानी एक्स्ट्रा लॉन्ग की भी definition pad to pad vary करती है। इसका एक्स्ट्रा लॉन्ग 275 का है, मैंने देखा विस्पर का 285 का है। स्टे फ्री का एक्स्ट्रा लॉन्ग मैं आपको यहाँ पे लिख के बता दूंगी कि इसका क्या है, मैंने ध्यान नहीं दिया। हाँ, इसका एक्स्ट्रा लॉन्ग ये ओपन है, इसका एक्स्ट्रा लॉन्ग 315 देख रहे हैं आप। तो अलग अलग पैड के एक्स्ट्रा लॉन्ग मतलब अलग अलग होते हैं। मैं हमेशा एक्स्ट्रा लॉन्ग लेती हूँ, मुझे ऑफिस आवर्स में बैठना होता है। अब मैं बता रही हूँ कि मैं दिन में फर्स्ट टू डेज़ तीन बार पैड चेंज करती हूँ, थर्ड फोर्थ डे में मेरा फ्लो कम हो जाता है तो मैं दो बार चेंज करती हूँ। आप लोगों को भी वही करना है और दोनों टाइम अच्छे से वॉश करना है, क्योंकि जो ब्लड लगा हुआ है उसे अच्छे से वॉश करना है, सुबह भी और सोने के पहले भी। अब एक्स्ट्रा लॉन्ग इसलिए क्योंकि रात में आप सो रहे हैं तो देखेंगे आप बहुत बार ऐसा होता है कि पीछे से स्टेन लग जाता है कपड़ों में, चादर में, है ना, इसलिए एक्स्ट्रा लॉन्ग लेना ज़रूरी है। अब मैं इसे ओपन कर देती हूँ, ज़्यादा और लंबा नहीं करते हैं इस वीडियो को। ये देखिए, इसके तीन आए थे, एक मैंने यूज़ कर लिया तो एक खाली पैकेट है, एक है, तो इसको बता दूँ। ये मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा यार, मतलब मुझे लगा नहीं था कि ये नया सा ब्रांड है तो कैसे होगा, पर इस ब्रांड ने बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया। इस ब्रांड ने काफ़ी अच्छे से ब्लड को, स्टेन को एब्जॉर्ब कर लिया। ये देखिए, छः पैड है इस तरह से। अब अब और इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें जो ये देखिए, ये बैग दिए हुए हैं छः पैड के लिए छः बैग, बहुत अच्छी बात है। आपको इसी बैग में डालना है, प्लीज़ रिक्वेस्ट कर रही हूँ। देश को साफ़ रखने में हमारा बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है। हर एक घर से कचरा निकलता है और अगर हम ठान लें कि हमें कचरा कहाँ डालना है, डस्टबिन में डालना है, रोड पे नहीं डालना है, बाहर फेंकना नहीं है, तो हमारी सोसाइटी, हमारा घर, देन हमारी सोसाइटी, देन पूरा हमारा मोहल्ला, हमारी सिटी और हमारा देश साफ रह सकता है। हम लोग कहीं भी कूड़ा डाल देते हैं यार। मैं, मेरी आदत बिल्कुल ऐसी नहीं है। मेरे यहाँ सूखा कचरा, गीले कचरे का दो डस्टबिन है, सूखे कचरे में ये डालती हूँ। इसमें आपको पैड डालना है, इसमें यूज्ड पैड, जब ख़राब यूज्ड पैड डालना है। ये जो है ये ये आप निकाल लेंगे, ये ये जो दिख रहा है स्टिकर, ये निकाल लेंगे और उसको इस तरह से चिपका देंगे। अब मैं इतना तो आप समझ गए होंगे, शायद डेमो देने की ज़रूरत नहीं है। इसमें प्रॉपरली एक पैड आ जाता है, तो इन लोगों ने छः पॉलीथिन दी हैं। ये बहुत अच्छी बात है, इन, ये इनका इनिशिएटिव बहुत अच्छा है। इस पर मैसेज भी लिखा हुआ है, तो जो मैंने बोला है आपको वही कि कैसे मोड़ना है और कैसे डालना है। स्वच्छ भारत मिशन, देखिए अब हमारा कि हमारा भी कंट्रीब्यूशन होना चाहिए। सिर्फ ऐसा नहीं कि प्रधानमंत्री ने बोल दिया और उन्हीं का काम है साफ रखें, हमारा क्या कंट्रीब्यूशन है ये भी बहुत मैटर करता है। हमारे आजू बाजू गंदगी ना हो, जैसे हम घर को साफ़ रखते हैं वैसे हमारी सोसाइटी को, मोहल्ले को साफ़ रखें। सारे मिल के ये अगर ठान लेंगे तो हमारा देश भी दूसरे फॉरेन कंट्रीज़ की तरह साफ़ हो जाएगा। मैंने इतनी जगह जाके देखा है, तो इतनी कंट्रीज़ घूमी हूँ, बिल्कुल एक कचरा, एक चॉकलेट का रैपर नहीं होता यार नीचे। इसीलिए वहाँ पे लोग ज़्यादा घूमना पसंद करते हैं, जबकि इंडिया इतना सुंदर देश है, गॉड्स ओन कंट्री है। यहाँ पे केरल, जम्मू, नॉर्थ ईस्ट इतना सुंदर होने के बाद हम मार कहाँ खा रहे हैं। ये एक पैड है, मैं कहाँ की कहाँ स्विच कर ली तुझे, टॉपिक स्विच नहीं करते। भावनाएं उमड़ उमड़ के आती हैं, क्योंकि सच में यार गंदगी देखने के बाद बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। लगता है कि जब हम घर साफ कर सकते हैं तो अपना एरिया क्यों नहीं। पैड को आपको इस पॉलीथीन में डालना है, मस्ट है, आप फ्लश नहीं करेंगे, ये स्ट्रिक्टली बोल रही हूँ। इस तरह देखिए, ये इसके पीछे ये लगा हुआ है, ठीक है, आपको ये निकालना है तो ये स्टिकी है, तो आपका जो पैंट पैंटी है वहाँ चिपक जाएगा। ये कैसे वेयर करना है मैं शायद कोई किसी आगे की वीडियो में बताऊंगी। अगर कोई नई लड़की है जिसे पहली बार पीरियड्स हो रहे हैं, जिसे नहीं पता यूज़ कैसे करना है, ये वीडियो उनके लिए भी इम्पॉर्टेंट होगा। आप इस पे मत जाइए, मैंने जितना भी कंटेंट आपको बताया है कि इसको कैसे पहनना है, आपको दो तीन बार चेंज करना है। आप लोगों को पैड, कोई भी ब्रांड का पैड हो, एक ही पैड में दिन भर निकाल लूँगी क्योंकि वो सूख जाता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, ये नहीं सोचना है।
दिन में एटलीस्ट एटलीस्ट मिनिमम दो बार आपको पैड चेंज करने हैं, रात में दो बार आपको अच्छे से वॉश करना है। ट्राई करिए कि इंटीमेट वॉश, कोई भी V wash, intimate wash, P safe, कोई भी इंटीमेट वॉश यूज़ करिए। पीरियड्स के टाइम पे बहुत ध्यान रखिए, खुद विजाइना को बहुत अच्छे से आप लोगों को साफ़ करना है, ठीक है। ये ये निकल जाएगा, ठीक है। इसको आप मोड़ के इस तरफ चिपकाएंगे, इसको आप मोड़ के उस तरफ चिपकाएंगे, दोनों तरफ चिपका देंगे और ये बहुत इजी है। पतला सा है, पतला है। और आपको ये दिखा दूं मैं, ये नायलॉन का नहीं है, ये बहुत अच्छा कॉटन का है, पतला है, दो बार लगेगा, कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है इसमें कि आप दिन भर दो दिन तक एक ही कैरी करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। दो बार आपको ये चेंज करना है। पतला है, सॉफ्ट है, नायलॉन नहीं है, इरिटेशन नहीं हुई मुझे, इससे कोई इरिटेशन नहीं हुई। बहुत इजी टू यूज़ है, सरकता नहीं, इसका जो स्टिकर है बहुत स्ट्रॉन्ग है, अच्छे से चिपक जाता है और ये कहीं भी सरकता नहीं है। ये देखिए, एज़ कंपेयर टू स्टेफ्री शायद ये उतना लॉन्ग नहीं है, उतना ज़्यादा लॉन्ग नहीं है। इसकी लेंथ 275 mm थी और स्टेफ्री की यहाँ तक आती है 315 mm, तो थोड़ा लंबा वो है। पर आप इसकी, अगर आप ऑफिस जा रहे हैं तो ये काफ़ी है। अब आपको रात में सो रहे हैं तो किस थोड़ा सा पीछे करके लगाना होता है, ये लड़कियां जानती हैं, अगर यूज़ कर रही हैं तो जानती है, फर्स्ट टाइम अगर यूज़ कर रहे हैं तो मैं बता दूंगी आगे। ये छः pads हैं और मैंने तीन ऐसे पैक्स, तीन पैक्स मतलब six plus six plus six, eighteen pads eighty five rupees में लिया है। और ये मुझे बहुत सही लगा, बहुत अच्छे से ये एब्जॉर्ब कर लेता है, गीला नहीं रहता। दिन में दो बार, मैंने दिन में दो बार, फर्स्ट डे तो तीन में तीन बार यूज़ किया है। और ऐसा नहीं है कि मैं कोई भी अगर पैड यूज़ करूँ तो मैं एक ही को एक ही पहनूंगी, दो तीन करूँगी। तो मुझे ये अगर पूरा वन मंथ में दो पैकेट लग, अच्छा है, आप लोग यूज़ कर सकते हैं, सस्ता है, किफ़ायती है, भले ही नया है, नया चीज़ तो मैं यूज़ कर लेती हूँ और देखती हूँ कि कुछ अच्छा तो मतलब क्या दिया है इसमें, देख लो। तो ये अच्छा है, सॉफ्ट है, नायलॉन का नहीं है, कॉटन का पैड है, सॉफ्ट है। आप लोग प्लीज़ कपड़ा अगर यूज़ करते हैं तो आज से ही कपड़ा यूज़ करना छोड़ दीजिए। हम लोग इतना बाहर खाना खाते हैं, पानी पूरी खाते हैं, इतना सब खाते हैं, क्या अपने लिए महीने में तीस रुपये दे नहीं सकते? तीस पैंतीस रुपये नहीं दे सकते? मैं एक और चीज़ आपको बताना चाहती हूँ कि आप लोग ट्राई करिए कि हमें तो मंथली पीरियड्स आने हैं, हमें मंथली लगना ही लगना है, तो आप ऑनलाइन मंगवा लो। ऑनलाइन से अब ये देखिए, ये वन फिफ्टीन का जो मैं वन फिफ्टीन का है, ठीक है, ये लिखा हुआ वन फिफ्टीन का, केमिस्ट इसको ट्वेंटी पैड्स के स्टे फ्री को, ट्वेंटी पैड्स के स्टे फ्री को वन फिफ्टी, वन फिफ्टीन में ही देगा, पर एक्चुअली ये मुझे नाइन्टी फाइव में मिला अमेजोन से।
ठीक है? तो ये जो केमिस्ट वाले लोग हैं वो तो डिस्काउंट नहीं देंगे, पर जो डायरेक्टली गोडाउन से हमारे पास सामान आ रहा है उस पर बीच के जो लोगों का कमीशन है वो हट जाता है। नाइन्टी फाइव रुपीज़ में मुझे सीधा ट्वेंटी रुपीज़ का ये इसमें ऑफ़र मिल गया। अब ये मैं बता रही हूँ, मैं आपको स्क्रीनशॉट दे दूँगी फॉर द प्रूफ। ये इसके तीन पैकेट्स मैंने एट्टी फाइव रुपीज़ में लिए। इंडिविजुअली आप अगर लेने जाएंगे केमिस्ट की शॉप पे थर्टी फाइव का एक है, तो थर्टी फाइव के तीन पकड़ लो आप, कितना हुआ one zero five, thirty five thirty five thirty five, seventy plus thirty five one zero five, एक सौ पाँच का हुआ। मैंने लिया इसे एट्टी फाइव में। अब आपको प्रूफ के लिए मैं स्नैपशॉट भी दे देती हूँ कि मैंने इसे लिया एट्टी फाइव में, कितने का बेनिफिट हुआ मुझे, fifteen plus five twenty rupees का। तो आप लोग थोड़ा सा स्मार्टली वर्क करिए, ऑनलाइन मंगाइए। pads पे बहुत ऑफर्स होते हैं ऑनलाइन, अमेजॉन, नाइका, फ्लिपकार्ट पे ऑनलाइन मंगाइए। और मैं प्रेफर करूँगी कि जो बल्क वाले होते हैं ना, तीन तीन चार एक साथ या बीस या चालीस पैड का पैकेट एक साथ, आप वो ट्राई करिए। उसमें ज़्यादा pads भी होते हैं और वो ज़्यादा किफ़ायती पड़ता है छोटे छोटे ये ख़रीदने से अच्छा। होप आप लोगों को ये अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो। मैं स्टे फ्री यूज़ करती हूँ, पहली बार मैंने ये नाइन यूज़ किया, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। दोनों के डिफरेंस में ऐसा नहीं है कि स्टे फ्री अच्छा नहीं है, दोनों इक्वली है। उसमें भी बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब होता है, ये भी बहुत अच्छे से। विस्पर तो मैंने दो बार यूज़ करने के बाद में समझ गई थी कि कुछ तो प्रॉब्लम, उतने अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है वो, भले ही वो अल्ट्रा थिन बोलेंगे, पर हमारा जो लिक्विड है पता नहीं, I don't know, मुझे नहीं पसंद आया <laughs> मुझे नहीं पसंद आया वो, उतने अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं हुआ, थोड़ा गीलापन रहता ही था उसमें। स्टे फ्री इज़ गुड। मैं बहुत अल्ट्रा थिन पे नहीं जाती हूँ कि अल्ट्रा थिन ही लेना है, जो चीज़ अच्छे से एब्जॉर्ब करे और जो चीज़ अच्छे से हमारे हेल्थ के लिए हेल्दी हो वो ही प्रेफर करती हूँ। मेरा ये रिव्यू था, मेरा एक्सपीरियंस था। दो पैकेट यूज़ करने के बाद ये लास्ट थर्ड वन है, अब मैं यही मंगवाऊँगी। इसमें एक्स्ट्रा लॉन्ग एक येलो कलर का पैकेट भी आता है, उसका भी स्नैपशॉट दे देती हूँ मैं, वो मैंने यूज़ नहीं किया है। उसका डिफरेंस क्या है मैं बता के, ये नेचुरली सॉफ्ट, ये देखिए नेचुरली सॉफ्ट लिखा हुआ है, नाइन नेचुरली सॉफ्ट, और उस पर एक्स्ट्रा लॉन्ग कुछ लिखा हुआ होता है। डिफरेंस मुझे नहीं पता, वो भी ट्राई कर लूँगी, कोई बात नहीं, उसका भी रिव्यू दे दूँगी। पर ये सही है, ये वाला तो बहुत अच्छा है, आप लोग यूज़ करिए, ये ये वाला बहुत सही है। इसका हम कंपेयर करें क्या, ज़्यादा डिफरेंस तो लग नहीं रहा है, इतना इतना, फिर वहाँ पे three twenty three fifteen M M क्यों दिया है पता नहीं। स्टे फ्री सिक्योर है ये, ये ज़्यादा थोड़ा थिक है, बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब करता है ये भी। हाँ, ये थोड़ा सा थिन है उससे और ये सॉफ्ट है। दोनों में अगर देखें ना तो ये ज़्यादा नाइन वाला जो है ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है। आप ट्राई करके देखिए ना, आपको खुद डिफरेंस पर समझ में आ जाएगा। आप ट्राई करके देखिए, मुझे अच्छा लगा, मैं ये क, मैं ये यूज़ करूँगी, मैं अब इसे ही मंगवाऊंगी। स्टे फ्री अच्छा था, पर अब मुझे नाइन का ऑप्शन मिल गया है, अच्छा ऑप्शन है। तो आप, मैंने आपको दोनों बता दिए, स्टे फ्री और नाइन का।
विस्पर तो मैं यूज़ ही नहीं। अगर आप लोगों को ये अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.